ओम शांति। तेरह अप्रैल। शुरुआत ही ईश्वरीय महावाक्यों की बहुत गुह्यता के साथ है। स्वयं भगवान बोल रहे हैं, मैं जो हूँ, जैसा हूँ, जहाँ हूँ, मुझे करोड़ों में कोई एक जानता है। तुम सब बच्चे जिन्होंने ज्ञान ले लिया है उनमें भी बहुत थोड़े जानते हैं। और जैसे जैसे तुम जानते जाओगे जय जयकार होती जाएगी। संसार को जैसे ही पता चलेगा कि सबका सदगति दाता, ज्ञान का सागर, सृष्टि का बीज, निराकार परमात्मा स्वयं आकर सत्य ज्ञान दे रहे हैं, तो भाग दौड़ हो जाएगी। साधु संत भी आ जाएंगे, सब आकर सत्य ज्ञान लेंगे। तो हमें गहराई से जानते चलना है हमारा शिव बाबा कैसा है, जो हूं क्या है, वो कैसा है, कहाँ है, कब आता है, क्या कार्य करता है, कैसे करता है। ये जैसे जैसे हम गुह्यता से जानते जाएंगे हमारी स्थिति महान बनती जाएगी और जय जयकार होती जाएगी। तो बाबा की इस बात पर बहुत ज्यादा अटेंशन दिला रहे हैं। कौन जान सके हैं बाबा को संपूर्ण रूप से? जिनकी बुद्धि रिफाइन होगी, जो बहुत ज्यादा स्वमान में स्थित रहेंगे। स्वमान में स्थित रहने से हम ये जानते जाएंगे मैं कौन हूँ, केवल आत्मा हूँ ये नहीं, मैं कौन हूँ। और जब ये पता चल जाएगा कि मैं कौन हूँ तो शिव बाबा कौन है, इसकी गहरी नॉलेज हमें होती जाएगी। बाबा ने कहा मैंने तुम्हें ज्ञान का तीसरा नेत्र दिया है। इस नेत्र को जितना हम खुला रखेंगे, अर्थात ज्ञान चिंतन में रहेंगे, इस संसार को ज्ञान युक्त दृष्टि से देखेंगे, उतना उतना परमात्मा को जानते जाएंगे। आज तक यही तो प्रयास था लोगों का, हम सब का, द्वापर युग से कि हम भगवान को जाने, वो कौन है, कैसा है, कहाँ रहता है, कब आता है, हमारा उससे नाता क्या है आखिर। वेद शास्त्र पढ़ते रहे, थोड़ा थोड़ा ज्ञान मिलता रहा, भक्ति होती रही, लेकिन उसको नहीं जान पाए। अब बाबा कहते हैं तुम मेरे द्वारा मुझको जान गए हो, बुद्धि योग मेरे से लगाओ।
अब ये योग बड़ी मेहनत का सब्जेक्ट है, क्योंकि आत्मा भी बहुत सूक्ष्म है और परमात्मा भी बहुत सूक्ष्म है। दोनों को ही आंखों से नहीं देखा जाता, फिर भी योग लगाना है। तो दो चीजों पर आज बाबा हमारा ध्यान दिला रहे हैं और उस पर हम सबको चिंतन करना है। एक है प्यार शिव बाबा से बहुत होना चाहिए, दूसरा पुण्य कर्मों का खाता बहुत बढ़ाना चाहिए, क्योंकि अगर सूक्ष्म पाप किसी से होते रहेंगे तो योग युक्त नहीं हो पाएंगे। पाप भारी कर देता है, बुद्धि को नीचे खींच लेता है, पुण्य हल्का करते हैं, बुद्धि को उड़ा कर ले जाते हैं शिव बाबा के पास। तो हमें ये चेक करना है कि सूक्ष्म पाप तो हमसे नहीं होते। कईयों को जैसे योग में बैठते ही नींद आ जाती है, वो नींद आना अलग बात है कि भाई कभी थके हों या लंबा समय योग में बैठ गए हों, चलो नींद आ गई। लेकिन कईयों का होता है बैठते ही नींद आ गई, एक मिनट का गीत भी बजेगा उसमें भी सो गए। ये सूक्ष्म विकर्मों का दबाव है ब्रेन पर, उसका इफेक्ट है। तो ब्रेन, माइंड, बुद्धि फ्रेश नहीं रहती हैं। तो हमें चेक कर लेना है, हम किसी को दुख तो नहीं देते, किसी को सताते तो नहीं, किसी की लेग पुलिंग तो नहीं करते, बुरी दृष्टि से तो नहीं देखते। जिसको भी योगी बनना हो वो दैहिक दृष्टि छोड़े, आत्मिक दृष्टि का अभ्यास करे। आप तीन दिन करके देख लो, धुन लगाओ सारा दिन, हर एक के मस्तक में चमकती हुई आत्मा को ही देखना है। आपको पता चलेगा मन कितना एकाग्र हो जाता है, शांत हो जाता है। और दैहिक दृष्टि किस तरह हमारे मन को विचलित करती है, भटकाती है, हम एकाग्रचित्त नहीं हो पाते हैं। प्यार बहुत होना चाहिए शिव बाबा से। बाबा उदाहरण दे रहे हैं, जैसे कन्या की शादी होती है, प्यार हो जाता है, बिना देखे प्यार रहता है। आजकल तो प्यार की कहानियां ही दुनिया में चल रही हैं, लेकिन आजकल का प्यार तो स्वार्थ भरा प्यार है, दैहिक प्यार है, वो तो जल्दी टूटता रहता है। एक का प्यार कईयों से होता रहता है, उससे काम नहीं चलेगा। भगवान से प्यार, जैसे मीरा ने श्री कृष्ण से प्यार किया, जैसे राधा का श्री कृष्ण से प्यार दिखाया गया, गायन योग्य हो गया। कुछ भक्तों का भी भगवान से प्यार गायन योग्य हो गया है। हमारा भी निराकार से प्यार, अब ये थोड़ी गहरी बात है, निराकार से कैसे प्यार हो? तो बाबा कह रहे बच्चे तुम्हारी सगाई मेरे से हुई है, आत्मा की सगाई परमात्मा से, इसलिए तुम्हारे अंदर बहुत प्यार होना चाहिए।
सोच ले, ये प्यार कैसे हो, ये सूक्ष्म चीज है ना। मोटी चीज से तो प्यार होता है, प्यार उससे होता है जो हमारे बहुत काम की चीज है। प्यार उन मनुष्यों से होता है जो सुंदर होते हैं, प्यार उन मनुष्यों से होता है जो गुणवान होते हैं, प्यार उनसे होता है जो समय पर हमें बहुत मदद करते हैं। इन्हीं चीजों को टर्न करें परमात्मा से, उससे अधिक सुंदर कोई नहीं है, उससे अधिक गुणवान कोई नहीं, वो गुणों का सागर है। वही हमारे सबसे ज्यादा मदद करता है, उससे ज्यादा मदद हमें कोई करता ही नहीं। और बड़ी बात यह कि वो हमें बहुत प्यार करता है। तो हम प्राप्तियों की एक लिस्ट बना लें, याद करें शिव बाबा से मुझे क्या-क्या मिला, तो उससे बहुत प्यार हो जाएगा। और गुह्य बात यह है, जितना हम देह से न्यारे आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर रहने लगेंगे, उतना ही हमारा निराकार परमात्मा से प्यार बढ़ता जाएगा, उसकी ओर अट्रैक्शन बढ़ता जाएगा और हमारा योग अभ्यास बिल्कुल सहज होता जाएगा। तो हमें प्यार को बढ़ाना है। वरदान है स्थूल कार्य करते हुए भी मनसा द्वारा विश्व परिवर्तन की सेवा करने वाले जिम्मेदार सेवाधारी बनो। हम जिम्मेदार हैं विश्व परिवर्तन की, ये बात गहराई से हमारे अंदर उतर जाए। जब तक ये बात नहीं उतरी, हम उस कार्य में तत्पर नहीं होंगे। तो हमें स्थूल काम करते हुए या यज्ञ सेवा करते हुए मनसा वाइब्रेशंस चारों ओर फैलानी चाहिए। वो एक एक आत्मा को जाएंगे, वो प्रकृति को जाएंगे, उससे वायुमंडल बदलेगा और हम सच्चे सेवाधारी कहलाएंगे। ये जिम्मेदारी हमें महसूस करनी है कि हमें संसार के वातावरण को बदलना है। वातावरण बदलते ही बहुत कुछ बदल जाता है। स्लोगन है, माया से युद्ध करने की बजाय, जिन्हें योद्धा कहते हैं, आप निरंतर योगी बनो। तो आज हम सारा दिन अभ्यास करेंगे। शिव बाबा जो पवित्रता का सागर है, उससे पवित्रता की किरणें मुझ पर पड़ रही हैं और मुझसे फैल रही हैं, सारे संसार में वायुमंडल को शुद्ध कर रही हैं। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.